मेरा यहालो दिस सुहीन तो सोचिल मीडिया ए कि हम सब सोचिल मीडिया यूज कर रहे हैं और चाहे ना चाहो जैसे मैं पहले क्या करता था कि मैं इग्णोर करने केकोशिश करता था कि मैं यूज नहीं करूंगा कि कम से कम तीन चार दिन या दस दिन तक मैं उसको मेंटेन कर सकता था फिर फट से चलो हो जाता था मेरा क्योंकि हम पोर होते हैं कभी कभी कि लगता था रहे आर्यार मैंने नियम तोड दिया मोबल फोन ना यूस करने का और कभी-कभी मैं लेकिन ही जाता हूं अपने साथ और साथ डबा यूस करता हूं भूकिया का तो उससे भी कभी शांति मिलती है लेकिन सोचल मेडिया भी आर्ट अफ लाइफ हो गया है कभी- पाई कहा है कि मोडारेशन कभी-कभी हम लोग कि यूज करो नो प्रॉब्लम जीकि मोडारेशन भी चीए और सजाग भी रहना चीए कि कोई कुछ चीजे हम लोग को हजम नहीं होती जैसे सोचिल मीडिया में बहुत कुछ है कोई कुछ कुछ चीजे अच्छे लगती है कुछ चीजे फरकाती है को चीजे अलग विचार लाते हैं दिमाग में लेकिन हमें उन सब चीजों में एवर्नेस रहना चाहिए कि यह चीजे आ रहा है खास है जिसे हम लोग ने कुछ एक वीडियो देख लिया जो थोड़ा ओफेंसिव था या फिर कुछ नेगेटिव था या फिर हर कोई कुछ ना को शेयर कर रहे है 24 घंटे कुछ ना को शेयर करते जा रहा है तो उसमें एवर्नेस होना चीजिए जिसे कोई टॉपिक एक पकड़ लिया दिमाग ने तो उसके बीचे में लगते रहे हैं हम सब कुछ ना कुछ अब मेरा वीडियो देख रहे हो तो मैं जो बोल रहा हूं है उसमें एवर्न रही है कि आप आपकी देख रहे हो अच्य चीजिए देख रहे हो तो उसरे वर रही है खासकर अपने इमोशन पर अबर रहे है कि कोई कि तोशे मीड़ एक ऐसी जगह है जहां पर आपके इमोशन बहुत हिला जाएगा जैसे आप शांती से हो आराम से हो फिर आपने कुछ देख लिए जिससे आपके दिमाग में कुछ पूटेगा जैसे हमारा पॉलेटिशियन है फिर एक्सिजेंस यह सारे वीडियो दिखाते हैं वह सारे इमोशन के साथ अपडाउन खेलते रहते हैं तो एवर रही है